Hi students, CA exam November 20 होने के बाद में अब स्टूडेंट्स में एक क्यूरियोसिटी है कि सीए का रिजल्ट कब आएगा और इसी बारे में बहुत सारे कयास लगाए जा रहे हैं। कई स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि फोर्थ जनवरी को रिजल्ट आ जाएगा और उनका बेसिस ये है कि जब icai और सीए स्टूडेंट्स के बीच में कन्वर्सेशन हुआ था उस समय icai ने बताया था कि इस बार हमारा डिजिटलाइज कॉपी चेकिंग होगी और उसकी वजह से 15 डेज का टाइम सेव हो रहा है। तो पिछले बार जैसे ca final का रिजल्ट सिक्सटीन जनवरी को आया था तो उसमें 15 डेज कम करके स्टूडेंट्स वैसे बता रहे हैं कि फोर्थ के आसपास आने की पॉसिबिलिटी है। लेकिन इसमें एक दूसरा एंगल और है और वो है कि इस बार जो सीए के एग्जाम हुए हैं वो 20 डेज लेट स्टार्ट हुए थे, यानी हर बार फर्स्ट नवंबर से एग्जाम स्टार्ट हो जाते थे, लेकिन इस बार जो एग्जाम है वो ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर से स्टार्ट हुए हैं, यानी ट्वेंटी डेज डिले हैं। तो कुल मिला के क्योंकि ट्वेंटी डेज डिले है तो रिजल्ट ट्वेंटी डेज लेट होगा, लेकिन फिफ्टीन डेज की सेविंग हो जाएगी तो फिर भी फाइव डेज का डिले तो आएगा ही आएगा। तो पिछली बार की बात करें तो पिछली बार जब ca final का एग्जाम अराउंड फिफ्टींथ जनवरी को कंप्लीट, फिफ्टींथ नवंबर को कंप्लीट हो गया था और उसका रिजल्ट आया था सिक्सटींथ जनवरी को। तो सिक्सटींथ जनवरी में अगर हम ट्वेंटी डेज़ का डिले ऐड कर दें और फिफ्टीन डेज़ का टाइम सेविंग लेस कर दें तो फाइव डेज़ का डिले तो आएगा ही आएगा। तो उसकी अकॉर्डिंगली सिक्सटींथ के बजाय, सिक्सटींथ जनवरी के बजाय ये अराउंड ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी के आसपास आने का पॉसिबिलिटी है। और सीए इंटरमीडिएट की बात करें तो सीए इंटरमीडिएट की जो एग्जाम थी वो पिछली बार अराउंड फिफ्टींथ नवंबर को कंप्लीट हो गई थी। तो फिफ्टींथ नवंबर में अगर हम ट्वेंटी डेज ऐड करके और, और उसका जो रिजल्ट आया था वो आया था थर्ड फरवरी को। तो इसी में अगर अपन ट्वेंटी डेज ऐड कर दें और फिफ्टीन डेज लेस कर दें तो ये भी थर्ड फरवरी के बजाय एट्थ फरवरी के आसपास आने की पॉसिबिलिटी है। रही बात ca foundation की, तो ca foundation का रिजल्ट पिछली बार ही एक ऐसा अटेम्प्ट था नवंबर 19 जिसमें सीए इंटरमीडिएट के साथ में ca foundation का रिजल्ट आया था, जबकि हर बार जब भी अटेम्प्ट होता है हर अटेम्प्ट में ca final और इंटरमीडिएट का ca final और फाउंडेशन का रिजल्ट हर बार साथ आता, साथ आता था। तो अकॉर्डिंगली अगर ये मान लीजिए फाउंडेशन का रिजल्ट सीए इंटरमीडिएट के साथ आया तो फिर एट्थ फरवरी के आसपास आने की पॉसिबिलिटी है फाउंडेशन का रिजल्ट की, और अगर मान लीजिए ये रिजल्ट ca final के साथ आया तो उस केस में ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी के आसपास ca foundation का रिजल्ट आने की पॉसिबिलिटी है। तो अकॉर्डिंगली हम बात करें तो आप टेंटेटिव डेट ये मान के चलिए कि ca final और फाउंडेशन की टेंटेटिव डेट है ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी और सीए इंटरमीडिएट की जो टेंटेटिव डेट है रिजल्ट की वो है एट्थ फरवरी। तो अकॉर्डिंगली आप वर्क करें और जिन बच्चों ने ca foundation की एग्जाम दी है वो ca foundation के बाद में इंटरमीडिएट की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। जिन स्टूडेंट्स ने इंटरमीडिएट के एग्जाम दिए वो अपनी आईटीओटी ट्रेनिंग कर लें, जिससे कि रिजल्ट आते ही वो आर्टिकलशिप ज्वाइन कर लें, और जिन बच्चों की ca final की एग्ज़ाम दी है वो अपनी रिमेनिंग ट्रेनिंग पूरी कर लें, जिससे कि जैसे रिजल्ट आए वो जॉब के लिए ट्राई कर सकें। तो अकॉर्डिंगली आप वर्क करें और ये कोई टेंशन नहीं लें, क्योंकि रिजल्ट में थोड़ा बहुत डिले तो होगा ही होगा। Thank you.